इस वीडियो को आप एक मिनट स्किप करके भी प्ले कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? हम फिर से वापस आ चुके हैं एक नए वीडियो के साथ। तो गाइज, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और इस हमारी बेल आइकन को भी दबा दीजिए। इस वीडियो को लाइक करिए, comment करिए और अपने फ्रेंड के साथ, फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर करिए। गाइज, हम बहुत सारे वीडियोज़ आपके लिए लाते रहते हैं, पूरे न्यूज़ से रिलेटेड जो भी वायरल मटेरियल होता है, जो भी बड़ी-बड़ी डिबेट होती है, सबका हम आपके लिए प्रॉपर वीडियो लाते रहते हैं। तो आप हमारे चैनल से बने रहिए।
हुए थे जो नाकाम हो गए थे, फिर झड़पें हुई हैं जनाब। वो अब झड़पों की रिपोर्ट कौन दे रहा है? ए, ए, जो है वो नकूला, ये नकूला का इलाका वही है जहां पर ये शुरू हुआ था, झगड़े शुरू हुए थे। और ये कह रहे हैं दोबारा हिंदुस्तान टाइम्स कह रहा है कमिटेड टू पीस, चाइना ने जो है अग्रेसिव मूव्स किए हैं सिक्किम पे। अच्छा, उसके बाद फिर टाइम्स ऑफ इंडिया कह रहा है कि जो इंडियन चाइनीज सोल्जर्स जख्मी हो गए, फिजिकल ब्रॉल हुआ, उसी तरह से इन्हीं घूंसे लाते जूते डंडे उसी तरह से फिजिकल फिजिकल मतलब हाथापाई हुई है दोबारा और ज़ख्मी हो गए हैं।
एक बार फिर।
और उसके बाद फिर इसी को फिर ब्लूमबर्ग खबर दे रहा है China and India troops in fresh clashes. अच्छा, साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट भी कह रहा है, रॉयटर्स भी कह रहा है, सब कुछ सब ये कह रहे हैं जनाब। और उसमें कुछ रंग ऐसा दे रहे हैं, कुछ रंग ऐसा दिया जा रहा है कि जैसे चाइना जो है इंडिया से troops had minor face off. अच्छा, किस कब हुई झड़पें, कब हुई झड़पें, झड़पें कब हुई बता रहे हैं बीस तारीख को।
हम्म।
तो भाईजान अगर झड़पें बीस तारीख को हुई थी तो फिर चौबीस तारीख को मुज़ाकरात क्यों किया आपने? फिर झड़पें तो चौबीस बीस तारीख को बता रहे हैं ना आप, बीस को हुई झड़पें, चौबीस को आप मुज़ाकरात कर रहे हैं बैठ के उनके साथ, और अभी बता रहे हैं।
और अभी बता रहे हैं।
नहीं क्यों बता रहे हैं? ये, ये छोटी छोटी चालाकियां, छोटी छोटी चालाकियां।
हम्म, पहले भी यही किया था डॉक्टर साहब, मोदी काफी अरसा डिनाइल में थे,
नहीं नहीं छो, कोई सुने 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 ना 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 कोई कुछ नहीं हुआ, कोई झड़पें नहीं हुई इनकी, कुछ नहीं हुआ।
पहले भी यही कहा था उन्होंने।
ये ग्लोबल टाइम्स ने उसके बाद थोड़ी देर पहले उन्होंने कहा latest China India border clash fake news, पूरी दुनिया में उन्होंने खबरें फैला दी। और उसके बाद चाइना की तरफ से बात किया कि फेक न्यूज है, गलत खबर है, झूठी खबर है।
अच्छा, चाइना की तरफ से।
हाँ, चाइना की तरफ से उन्होंने कहा है कि झूठी खबरें हैं और ये अपने आप को हीरो बनाने के चक्करों में है, क्योंकि ताइवान के ऊपर ताइवान के ऊपर अमेरिका ने एक स्टैंड ले लिया है, ठीक है ना।
हम्म हम्म। सही हो गया।
ताइवान पे दोबारा आज तीसरे दिन दोबारा, यानी स्टेट डिपार्टमेंट की तरफ से जो कल मजम्मत उनकी हुई थी कि उसके बाद उन्होंने बड़े प्यार मोहब्बत से चाइना ने एक तो ग्लोबल टाइम्स में फिर एक एडिटोरियल उन्होंने ठोका है कि, और उन्होंने आराम से बताया है, आराम से बताया, उनको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं।
हाँ। हम्म।
उन्होंने कहा PLA continues large scale war plane exercises near Taiwan. हम ताइवान के करीब कर रहे हैं एक्सरसाइजेस, मतलब कोई परेशान मत हो, ज्यादा फड़कने की जरूरत नहीं है। और US Asia partners unlikely to take sides in South China Sea disputes. हमें उम्मीद है कि जो हमारे बाकी जो इस इलाके खित्ते के लोग हैं वो इसमें कोई साइड्स नहीं लेंगे। और उसके साथ ही उन्होंने इसकी इसकी तरदीद कर दी। अच्छा, अब तरदीद जो की है तो अब सवाल ये पैदा होता है कि वो कह रहे हैं कि जी हम हमारी लड़ाई हुई है चाइना से 20 तारीख को सिक्किम के पास, India कह रहा है, चाइना कह रहा है कि फेक न्यूज है। कल उनके मुज़ाकरात हुए, कल तक तो कोई लड़ाई के बारे में India ने खबर नहीं दी थी। तो India क्या चाह रहा है? मोदी छोटी छोटी चालाकियां, मोदी साहब ये चाह रहे हैं कि अमेरिका, जिस तरह अमेरिका ने ताइवान पे स्टांस लिया हुआ है, इस तरह से अमेरिका India और चाइना के फड्डे में कूद जाए बीच में और एक बयान दे दे कि हम India के साथ खड़े हैं चाइना के खिलाफ।
हम्म
तो उन्होंने ताइवान के, उन्होंने अच्छा खबरें देखे, आपने देखा वो चीन का जो है वो चीन उधर घुस गया है क्योंकि ताइवान के कर रहा है, तो इसीलिए देखिए हमारे साथ भी तिब्बत में। तो एक बयान, एक बयान का सवाल है, इस बयान के लिए कि स्टेट डिपार्टमेंट के बयान आ जाए मोदी की हमायत में कि हम मोदी के साथ, मोदी हम तेरे साथ खड़े हैं, एक बयान आया, अभी तक बयान नहीं आया।
हम्म
अभी आखिरी जो बयान था वो ट्रंप ने कहा था कि मैंने दोनों दोस्तों से कॉल की, दोनों दुखी थे, दोनों रो रहे थे, याद है? नहीं सॉरी दोनों नहीं, मोदी मोदी दुखी था, शी जिनपिंग उसने कहा वो मेरा दोस्त है, मोदी उसने कहा था दुखी है, रो रहा है।
जी
अब मसला यह है कि ये कोई फड्डा वड्डा नहीं हुआ, कोई फड्डा नहीं हुआ, फड्डा होता तो ये कल क्यों मिलते? और इन्होंने ये हीरो बनने के चक्कर में कि एक स्टेट डिपार्टमेंट कहे कि हम जैसे ताइवान के मामले पे हम खड़े, हम आपके हमदर्दी के, ये एक छोटी छोटी चालाकियां, लेकिन वहां से कोई कोई रिस्पांस नहीं आया।
सिंपैथी, बिल्कुल हमदर्दी के लिए शायद।
अमेरिका की तरफ से अभी तक कोई बयान नहीं आया। देखते हैं कि बयान कैसा आता है, देखते हैं बयान कैसा आता है, लेकिन ये फटाफट कुछ नहीं हुआ।
हम्म
और फिर उन्होंने कह दिया छोटी मोटी झड़पें हुई हैं, मुक्का मुक्का भी होते, थप्पड़ छप्पड़ पड़े हैं।
सही।
अच्छा, तो अभी तक कोई बयान अमेरिका की तरफ से नहीं आया।
ओके।
दूसरी जो बात है वो ये, तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग, एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि India ने इतनी बड़ी हवाई उड़ाई है वहां पे पूरी दुनिया में कि चाइना के साथ फिर हमारे क्लैशेस हो गए, और ये खबर जो है ये ठुस है, झूठी खबर है, जाली खबर है, दो नंबर।
हम्म
अच्छा, अब एक तो बात ये हो गई। अच्छा, साथ ही ये जो कल उनके रिपब्लिक डे पे ऐसी शर्मिंदगी कभी नहीं हुई, ऐसी शर्मिंदगी कभी नहीं हुई कि रिपब्लिक डे जो मना रहे हैं आप, तो आपकी एक बहुत बड़ा बांग्लादेश के करीब की जमीन आपके हाथ से निकल चुकी है चाइना के पास, और लाखों किसान जिनके मुंह से आपने निवाला छीन लिया है, रोटी छीन ली है जिनसे, वो आ रहे हैं। और साथ ही खबर आ रही है कि 35% लोग आपके मुल्क के अरब खरबपति पैसा बना लिया उन्होंने इस पूरे क्राइसिस। तो मोदी साहब जो है अब कल क्या करते हैं वो कल बात करेंगे उस पर। साथ ही उसके एक और मामला है, और वो मामला वो वो हम हम तो बड़े खुश हैं बाइडन के आने से, और बाइडन का आना जो है वो दुनिया में एक अच्छा आ, अच्छा समझा जा रहा है, और हम उम्मीद करते हैं कि बाइडन जो है वो जहां और बहुत सारे एक तजर्बाकार टीम है उनके साथ, उनके साथ बड़े ज़हीन सफारतकार हैं, बहुत सब कुछ है, और वो अफगानिस्तान की पॉलिसी को रिव्यू करने।
तो गाइज़ ये वीडियो होता है यहाँ पर एंड। आपने सुना इस बेवकूफ़ गधे चूतिए पत्रकार को, ये बोल रहा है कि भारत और चाइना के बीच आज कोई झड़प नहीं हुई है। इसने सोर्स दिया है ग्लोबल टाइम्स। आपको बता दें ये Pakistan है जो चाइना का पालतू है और ये स्पेशली पालतू एक स्पेशल स्पीसीज है। मैं कुत्ता कहना पसंद नहीं कहूँगा इसे, क्योंकि ये कुत्तों की भी बेइज्जती होगी, क्योंकि मुझे कुत्तों से बहुत प्यार है। तो आपको बता दें इस पत्रकार ने बोला है कि ग्लोबल टाइम्स ने साफ कर दिया कि चीन और भारत के बीच सिक्किम में आज कोई झड़प नहीं हुई है, जबकि भारत ने क्लियरली बताया कि झड़प हुई है। और भारत मतलब मजाक करेगा क्या दुनिया के सामने कि हमारी कोई झड़प नहीं हुई। भारत ने अपने इंजर्ड, इंजर्ड जो सोल्जर है वो भी बता दिए, चाइनीज़ सोल्जर भी बता दिए। आपको बता दें वहाँ पर कोई बाढ़ नहीं लगी, वहाँ पर कोई ऐसी कुछ फेंसिंग वगैरह नहीं लगी है, सिक्किम बॉर्डर हो या कोई भी बॉर्डर हो चाइना के साथ जो भी है। तो दोस्तों इस बीच इस पत्रकार ने इस तरीके की बेवकूफ़ी भरी बातें करी हैं कि आपको सुनकर हंसी आएगी। ये इसी तरीके की बातें करता है बेसिकली। ये पिछले साल छः महीने से जब से India लद्दाख का टेंस, India में लद्दाख का जो चीन और भारत के बीच टेंशन चालू हुआ है, उसमें इसने इसी तरीके की बेवकूफ़ी भरी बातें करी हैं। आपको बता दें ये यहाँ पर बोल रहा है कि मोदी चाह रहा है कि बाइडन, जो बाइडन जो नए राष्ट्रपति हैं अमेरिका के, वो बोलें कि हम मोदी जी तुम्हारे साथ खड़े हैं। मतलब इस बेवकूफ़ की अक्ल है या क्या है, इसके अक्ल का, इसके कोई घुटने की सर्जरी कराओ शायद इसको कुछ, क्योंकि इसके दिमाग तो घुटने में है। तो दोस्तों ये इस तरीके की बेवकूफ़ी भरी बात कर रहा है। मतलब India का प्राइम मिनिस्टर, मतलब इतनी बड़ा न्यूक्लियर वेपन वाला मुल्क अमेरिका से रिक्वेस्ट करेगा कि आप हमें बोल दो कि हम आपके साथ खड़े हैं चाइना के अगेंस्ट। मतलब क्या हद है यार, मतलब इसकी क्या क्रेडिबिलिटी है, मुझे तो कुछ समझ भी नहीं आता। खैर इस बेवकूफ़ की बातों को सुनकर एंजॉय करने का ही एक रीज़न है, इसलिए इसका वीडियो अपलोड कर रहा हूँ। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए। हालांकि इस गधे ने अभी तक ये एक भी बार डिस्कस नहीं किया है कोरोना वैक्सीन के बारे में, Pakistan को कोरोना वैक्सीन कहाँ से मिलेगी। भिखारी पाकिस्तानियों को कोई भी देश कोरोना वैक्सीन देने को तैयार नहीं, क्योंकि ये भिखारी भीख मांग रहे हैं, कोरोना वैक्सीन के पैसे तो देना नहीं चाह रहे हैं। और अभी कोरोना वैक्सीन का प्रोडक्शन इतना तेज़ी से हुआ भी नहीं है कि लोगों को भीख में बांटी जाए। हालांकि भारत ने बहुत सारे लोगों को दी है, उसे मैं भीख नहीं कहूँगा, उसे गिफ्ट कहूँगा। जितने भी भारत के नेबरिंग कंट्री उन्हें corona vaccine gift as a gift दी गई है, शुरुआती शिपिंग जो हुई है। तो दोस्तों आपको क्या लगता है, Pakistan भिखारी अगर भारत से बोलेगा हमें भी कोरोना वैक्सीन चाहिए तो पा-, भारत को ये वैक्सीन इनको देना चाहिए नहीं देना चाहिए? आप हमें comment बॉक्स में ज़रूर लिखें, क्योंकि भारत अभी भी Pakistan की साठ से सत्तर प्रतिशत मेडिकल रिक्वायरमेंट भारत ही पूरा करता है। मतलब जो मेडिसिन वगैरह रहती है वो भारत से ही जाती है। तो कोरोना देना चाहिए नहीं देना चाहिए, प्लीज़ ज़रूर लिखें comment बॉक्स में। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।